नमस्कार, मेरा नाम है दिव्यांशी और आप देख रहे हैं The Lallantop. एक और बसपा विधायक पर CBI का शिकंजा कस रहा है। Gorakhpur के Chillupar से Bahujan Samaj Party के विधायक Vinay Shankar Tiwari की कंपनी Gangotri Construction को लेकर CBI ने छापेमारी की है। यह कार्रवाई सोमवार दोपहर को की गई। CBI ने 754 करोड़ के कथित bank fraud मामले में Vinay Shankar Tiwari और उनकी पत्नी Rita Tiwari के खिलाफ केस दर्ज किया है। कई जगहों पर CBI ने मारे छापे। Gorakhpur के बाहुबली नेता Hari Shankar Tiwari के बेटे और Bahujan Samaj Party के विधायक Vinay Shankar Tiwari के लखनऊ, Gorakhpur और नोएडा के ठिकानों पर CBI ने सोमवार को छापेमारी की। राजधानी लखनऊ में उनके पार्क रोड और गोमती नगर के आवास के साथ Gorakhpur के गोलघर और नोएडा में ठिकानों पर एक साथ छापा मारा गया है। छापेमारी के बाद CBI ने Vinay Shankar Tiwari और उनकी पत्नी के खिलाफ केस दर्ज किया है। Vinay Shankar Tiwari की कंपनी Gangotri Construction के साथ उनकी firm Gangotri enterprises, royal empire marketing private limited और फर्म के दूसरे डायरेक्टर अजीत पांडे के ठिकानों पर भी CBI की टीम ने छापे मारे। पूरे प्रदेश में Gangotri Enterprises के नाम से कई फर्म्स हैं जो अलग-अलग तरह से ठेकेदारी का काम करती हैं। बैंक लोन फ्रॉड का गंभीर मामला। Vinay Shankar Tiwari पर कथित तौर पर 754 करोड़ रुपए के बैंक लोन घोटाले का आरोप है। बैंक ने फर्जी कागज लाकर लोन लेने का मामला भी बनाया है। इसके अलावा लोन न चुकाने का मामला अलग से बनाया है। विनय की कंपनी Gangotri Enterprises सड़क निर्माण के साथ कंस्ट्रक्शन के काम करती है। कई राष्ट्रीयकृत बैंकों से लोन लेने के बाद Gangotri Enterprises ने लोन की रकम को समय से वापस नहीं किया। इस पर बैंक ने शिकायत की। बैंक का आरोप है कि फर्जी दस्तावेजों के जरिए लोन लिया गया और बैंक लोन को हड़प कर रकम को दूसरी जगह निवेश भी किया गया। पिता बाहुबली Hari Shankar Tiwari जेल से भी इलेक्शन जीतते रहे। पंडित Hari Shankar Tiwari जेल में रहने के बाद भी चुनाव जीतते रहे। Gorakhpur के Chillupar से वह लगातार 22 साल तक विधायक रहे। वह उन्नीस सौ सत्तानवे से लेकर 2007 तक लगातार उत्तर प्रदेश सरकार में कैबिनेट मंत्री भी रहे। इसके बाद 2012 में मिली हार के बाद Hari Shankar Tiwari ने एक भी चुनाव नहीं लड़ा। 2012 में भले ही तिवारी चुनाव हार गए हों, लेकिन फिर भी Chillupar में तिवारी का वर्चस्व कायम रहा। 2017 के विधानसभा चुनाव में भले ही यूपी में मोदी लहर थी, लेकिन इसके बावजूद भी Hari Shankar Tiwari के छोटे बेटे Vinay Shankar Tiwari ने बसपा के टिकट पर Chillupar सीट से चुनाव जीता। उन्होंने भाजपा प्रत्याशी को हराया था। प्रदेश में योगी सरकार के गठन के कुछ दिन बाद ही लूट के एक मामले में Gorakhpur पुलिस ने बसपा सरकार में कैबिनेट मंत्री रहे Hari Shankar Tiwari और Chillupar से बसपा विधायक Vinay Shankar Tiwari के घर पर छापा मारकर छह लोगों को हिरासत में लिया था। आपके लिए ये खबर लिखी हमारे साथी अमित ने। देखते रहिए The Lallantop. शुक्रिया।
कैसे हम वायरसेस की रिसर्च और स्टडी को इंडिया में बेहतर बना सकते हैं।